आप सभी का तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक एक नई भरती का प्रणाम है जिसको कि संसोधित किया गया है इसमें आरता समन्दी भी बाद है जैसे किसी की आरता किसी पद के लिए न हो न हो फिर भी आपने आवेदन कर दिया हो और अगर वहाँ पे गलती से रिजल बदला गया है रिजल्ट बदलने या फिर रिजल्ट संसोधित होने की पीछे कई कारण हो सकते हैं ओयमार सीट में कोई गरबड़ी हो तुल्टिपूर ओयमार जाच हो भी हो आरता समन्दी किसी भी तरह का विबाद हो भरती प्रोसेस में किसी भी तरह की गरबड़ी हो कई सारी रीजन हो सकते हैं और किसी भी दूसरी भरती का अधारण आप अपने भरती के लिए कभी उसको आप compare न करें हर भरती में उसमें अलग-अलग चीजे होती हैं अलग-अलग भरती परिक्षा कराने वाली अलग-अलग आयोग होते हैं अलग-अलग होते हैं और उसमें अलग-अलग जो चीजे होती हैं जैसे अरता समंदी चीजे हो गई या फिर उसमें वोयमार online परिक्षा होई है, offline परिक्षा होई है बहुत तरकी चीजे होती है आगे दिखायेंगे आपको detail में नीज साथ साथ यहाँ पर नर्सिंग कालेजों में नई भरती शुरू एनम जूनियर असिस्टेंट 2019 लेकपाल साइथ यूपी ट्रिपल सी की जितनी भी भरतिया है सभी भरतियों में प्रतिक्षा सूची का प्रावधान हो साथ साथ P.E.T. में कामन कटाफ की मांग की जा रही है P.E.T. में कामन कटाफ को लेकर के हमने एक वीडियो अभी थोड़े दर पहले अप्लोड किया था अगर आपने ना देखा हो जैसे A.E.N.M. की नई भरतिया आती है इसको लेकर के पूरा हम विस्तित आपको जानकारी दे चुकी है अगर आप वीडियो सुन ली हो तो आपको यहाँ पर दुबारा से आपको चीजे बिलकुल आपको यहाँ पर असपश्ट हो जाएंगी एक बार फिर से आप सुन लीजिए माल लीजे 4,000 वेकेंसी आती है इसका 15 गुला करेंगे 60,000 और इतने आवेदन आएंगे नहीं आप सभी को पता है इस बार 18,000 संथिंग आवेदन आये थे A.E.N.M. 92 बार बरति में अगली बार कुछ थोड़े से और आवेदन अधिक आ सकते है 25,000, 30,000, 40,000, 50,000 तक माल लीजे आवेदन आ गए suppose that जो eligible candidate है तब भी एक नंबर वालों को भी मौका मिल जाएगा फिर से लेकिन अगर यहीं पर common cutout बनती है तो A.E.N.M. की नई भरती में माल लीजे 30-35 नंबर तक का हो गया cutout 40-50 परसेंटाइल अगर आप देखेंगे तो लगबग 30 नंबर के आसपास तक तो कहीं नगे उसके नीचे एक नंबर वाले जो भी अब भेरती होंगे जो भी A.E.N.M. भेने होंगी जो की आने वाले नई सरकारी यूपी ट्रेपलसे से जो भरती आएगी पेटे दोजारवाई से ही आएगी तो उन भरतीयों में कहीं न कहीं आवेदन करने से वन्चितरा जाएंगे मुक्य परिक्षा के लिए इलिजबिल होने से वन्चितरा जाएंगे लेकिन बागी के और जो दूसरी वरतिया है जहांपर आभेदन काफी ज़ादा आते हैं पदों की साफिक्ष पदों की संक्या बहुत कम होती है वहाँ पर जो है कामन कटाब बनने से अभ्भिहरतियों को फायदा मिलेगा सबी को अधिक सदिक अभ्यरतियों को मौका मिलेगा यही वज़ा है कामन कटाप को लेकर के लगातार मोहिम चल लई है इसके पहले मेल भेजा गया था आज भी मेल भेजे जा रहे हैं इस भी पोश्ट भी कर सकते हैं साथी साथ आगे पांस तारी को Twitter campaign भी किया जाएगा यहाँ पर जो दूसरी जो मांग है वेटिंग लिष्ट या सेकेंड लिष्ट को लेकर की यह बिलकुल बहुत अच्छी मांग है और UPCC के हर भरती में कुछ न कुछ सीटे जो है खाली रह जा रही हैं और यह सीटे खाली रह जाने से किसी एक बेरुजगार अभरती का जो सपना साकार हो सकता है उस सेलक्षन पाने से उन सीटों पर वन्चित रह जाते हैं जहां पर हजारों लाखों अभरती आवेदन करने हैं वहां पर कुछ सीटे खाली छोड़ना कहीं ने कहीं तरक संगत नहीं लगता है उन सीटों को भी भरा जाना चाहिए तो इनी सब मांग को लेकर के प्रतिक्षा सूची और साथ में P.E.T. कावन कटाब की मांग को लेकर के लगातार मुहिम चल लएए आप सभी इस मुहिम का हिस्सा बन सकते हैं आप किसी भी भरती से संबन दित हो जूनियर असिस्टेंट लेकपाल किसी भी भरती से अब यहाँ पर आगे बात करेंगे लोकशिवा आयो की तरफ से एई भरती का प्रणाम जो है बदला गया है इसमें 15 अभ्यरती जो पहले सेलेक्टर थे वो बाहर हो गये है और इसमें 22 नए अभ्यरतीयों का चैन हो गया है सिविल और मेकेनिकल साखा के 15 अभ्यरतीयों का इंटरव्यू भी निरस्त कृष्णी असनात्त के पत्तों सिविल मेकेनिकल के शामिल क्यों हो वे एक बिसेश चैन या सामाने चैन परिक्षा 2021 के ताथ ये भरती कराए गये थी और इसका जो परड़ा में कल सोमवार को संसुदित कर दिया गया सहाय का भियंता किर्शी पत्पर पूरों में इंटरव्यू के लिए चैनित सिविल और मेकेनिकल साखा के 15 अभियरतियों को बाहर करते वे क्रिशी साखा के 22 और अभियरतियों को शफल गोशित किया गया है इसके पहले आयवे परड़ा में 27 अभियरति सफल दे कुल अब संसुदित परड़ा में 34 अभियरति सफल है इन पदों के लिए 18 अक्टूबर को हो चुके साक्षतकार में सामिल सिविल और मेकेनिकल साखा के 15 अभ्यारतियों का इंटर्वियू भी निरस्त हो गया मतलब कुल मिलाकर कि यहां पर अरता समंदी शवाल हुआ था कि जब आप उसके लिए अर नहीं थे आप इलिजिवल नहीं थे फिर आप इस भरती प्रोसेस में सामिल कैसे हुए थे या फिर उनका रेजल्ट कैसे हैं आपर घोशित किया गया था परणाम संसुदित होने के बाद एक बार फिर उत्तरपदेश लोक्षिवा आयोग की कारे सैली पर सवाल उठे हैं इस भरती की बिग्यापन में करमांग 11 पर सहाय का भियंता क्रिशी पत की सेवा नियमावली अधियाचन में उलिकित भरती के स्रोत योब आरताओं के अनु आयोग ने सुमुआर को संसुदित प्रणा में केवल क्रिशी अवियंतर साखा के अभियरतियों को समलित करते वे 34 अभियरतियों को साक्षातकार के लिए सफल गोसित किया है जिसमें केवल क्रिशी अभियंतर साखा के लिए पुरों में सफल गोसित 12 अभियरती भी शमलित तक जो लोग eligible नहीं थे उनको भी यहाँ पर eligible मानते हुए यानि जो नियमावली जो notification थी लोक्षिवायों की उसकी अनदेखी करते हुए यहाँ पर result घोसित कर दिया गया था इसके बाद आगे हाँ पर देखिए 11 नर्सिंग कालेजों में 255 पदों पर होगी भरती नर्सिंग कालेजों में पढ़ाई की गुर्वत्ता बढ़ाने की दिसा में लगातार कदम उठाये जा रहे हैं खाली पद भरने की प्रक्रिया सुरू कर दी गई है ब्रजेश पाठक उपमुकी मंतरी इसके पहले भी आप देखेंगे कि कई तरह के जो है सैक्चलिक पद उनके लिए नोटिफिकेसन जारी किया गया था जिसकी सूसना हमने आप सभी को समय समय पर दी है प्रदेश की नर्सिंग कालेजों में नोकरी की चाह रखने वालों के लिए अच्छी ख़बर है यूपी की ग्यारा नर्सिंग कालेजों में भरतिया हो रही है इसी करब में 255 पदों पर शंबिदा की आधार पर सैक्चलिक शंबर्ग में भरती की प्रप्रोसे सुरू कर द अगर आप आवेदन करना चाहते हो तो एक बार आप इसकी बिस्तित जरूर पढ़ लीजेगा ताकि आपको अरता संबन्द या किसी भी तरह के कोई भी चीज़े आपको यहाँ पर उसमें बाद में आपको दिक्कत नहों सारी चीज़े असपश्ट होने के बाद ही आप आप सेलरी और वेतन आधी अच्छी होते हैं आप सभी जानते हैं कि जो भी सैक्षिडिक पदो पर भरती की जाती किसी भी भी भीवाग में आप देखेंगे तो उन पर जहें वेतन और ग्रेट पर सब अच्छी होते हैं तो ये कुल मिलाकर कि महतुपड अपडेट थी आगे कि जो भी आथेंटिक और सही जानकारी मिलेगी आप सभी को इसी प्रगार से हमारे चैनल की मादेम से जानकारी प्राप्त होती रहेंगी वीडियो को आप लोग लाइक शियर करके साथी साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी आप सभी जरूर करने धन्यवाद